मुझे जिन्देकी का सबसे बड़ा शौक दब लगा जब पता चला कि उसे, उसे कैंसर था पापी सिद्धू ट्रीट्मेंट का कोई फाइदा नहीं हुआ हम उसे नहीं बचा पाए मुझे यकीन नहीं हो रहा था फैमिली हिस्ट्री में किसी को कैंसर नहीं हुआ था मैं बहुत परेशान थी इसलिए एक दिन मैं डॉक्टर से मिलने गई क्या मैं इसकी वज़ा जान सकती हूं डॉक्टर? पक्ट फूड या ड्रिंक्स टेस्टी बनाने और उनकी डूरेबिलिटी बढ़ाने के लिए ज्यादा तर फूड कंपनीज हामफुल प्रेजरवेटिव और केमिकल्स आड़ गरते हैं टेस्ट अच्छा होने से बच्चों को उनकी आदत पढ़ जाती है इससे लॉग रन में कुछ बच्चों के इंटरनल बॉडी पार्ट्स में डैमेजिस होने लगते हैं डिपेंडिंग उन देर रेजिस्टंस कपासिटी तू फाइट डिजीजस कुछ बच्चों पर उसका कम असर होता है वहीं दूसरी और कुछ बच्चों पर ज्यादा हामफुल इफेक्ट होता है अब स्ट्रॉंग इम्यून वाले बच्चे ट्रीटमेंट के बाद रिकवर हो जाते हैं पर बहुत से कमजोर इम्यूनिटी वाले बच्चे अपनी जान गवाँ बैठते हैं बच्चा कितनी क्वाँटिटी में उन प्रोडक्स को कंजूम करता है उससे भी बहुत फरफ़ता है ज्यादा प्रॉफिट के लिए फूड कमपनी सस्ते और घटिया इंड्रिटियंट्स डालते हैं जैसे आटे की जगा मैदा, आटिफिशल कलर्स, हामफुल केमिकल्स जैसे सोडियम नाइट्रेट, हाई फ्रक्टोज, कॉन सिरप, गटिया कॉलिटी का ओईल, एटसेटरा आपके बच्चे का रेजिस्टन्स पावर लो था लंबे समय तर जंक फूड और पैक्ट ड्रिंक्स कंजूम करने की वज़ा से उसे कैंसर हुआ ज्यादा तर फूड कंपनीज ना तो गवर्मेंट के सेट गाइडलाइन्स और रूल्स फॉलो करती है ना ही बिजनेस एटिक्स यूमन वैल्यू से उन्हें कोई सरोकार नहीं पैरेंट्स को अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए बच्चों को जंक फूड से दूर रखना चाहिए और उन्हें घर का खाना ही देना चाहिए वही सहतमन्द है दुनिया में सबसे ज्यादा कैंसर पेशन्स जिन देशों में हैं उनमें हमारे देश का नंबर दूसरा है कितने दुख की बात है हमारी नई पीड़ी फास्ट फूड की शिकार हो रही है उसकी वज़ा से मर रही है